इस वीडियो में हम कुछ विलोम शब्द सीखेंगे जिन्हें विपरीत शब्द भी कहते हैं। कुछ संस्कृत के विलोम शब्द। सबसे पहले कृष्ण। कृष्ण मतलब होता है काला, जिसका विपरीत होता है श्वेत। कृष्ण श्वेत श्वेत सफ़ेद, काला का विपरीत होगा सफ़ेद। शीघ्रम जल्दी, फास्ट। मंदम धीरे धीरे या धीरे, मंद मंदम धीरे धीरे, मंदम। दक्षिणतः दक्षिण, इसका विपरीत होगा वामतः बाएं। ऊपरी मतलब ऊपर, ऊपरी मतलब ऊपर, अधः मतलब नीचे। उच्चैः ऊंचा, शनैः नीचे धीरे। दीर्घ मतलब बड़ा, ह्रस्व मतलब छोटा। पुरातनम पुराना, नूनतम नया, बहु बड़ा, किंचित थोड़ा सा, बहु मतलब बड़ा या ज़्यादा, दीर्घ भी बोल सकती है, देखिए इसको बहुत सारा भी कह सकते हैं। स्थूल मोटा, कृश पतला, जैसे किसान कृश होता है पतला होता है, और स्थूल गजः स्थूलः अस्ति, जो हाथी होता है वो मोटा होता है। धर्म जिसका विपरीत होता है अधर्म, इसको आप विभक्ति के अनुसार बदल सकते हैं, जैसे धर्म लिखा है तो आप अधर्म, धर्मेण लिखा है तो आधर्मेण। सम्यक ठीक है, असम्यक जो ठीक ना हो, जैसे मम केशः सम्यक अस्ति, मेरे जो बाल हैं वो ठीक हैं। चलिए इनका वाक्य प्रयोग भी देख लेंगे। कृष्ण कृष्ण काकस्य वर्णः कृष्ण, जो कौवा होता है उसका वर्ण कृष्ण होता है। शीघ्रम जल्दी जल्दी। मंदम का इसमें वाक्य प्रयोग देख लेंगे। मंदम वायु मंद मंदम चलती, जो वायु होती है वो धीरे धीरे चलती है। उदयन मम दक्षिण हस्ता अस्ति, जो उदय न है, जिस किसी का नाम है उदयना, वो मेरे दक्षिण की ओर है। ऊपरी अधः ऊपरी, गगन ऊपरी अस्ति, जो गगन है वो ऊपर है। उच्चैः व्याघ्रः उच्चैः गर्जति, जो व्याघ्र होता है वो ऊंचा गरजता है, ऊंचा दहाड़ता है। मेघः उच्चैः गर्जन्ति, जो मेघ है बादल है वो ऊंचा गरजते हैं। दीर्घ मम केशः मम वेणी दीर्घ अस्ति, जो मेरी चोटी है वो बड़ी है। नूनतम का देख लेंगे इसमें। नूनतम एषः वस्त्र नूनतम अस्ति, उसके जो वस्त्र हैं वो नए हैं। बहु मतलब बड़ा, इसको बहुत ज़्यादा भी बोल सकते हैं क्योंकि किंचित मतलब थोड़ा सा होता है। जैसे किसी गिलास में कम पानी है तो इसमें कह सकते हैं गिलास में कम पानी है तो ज, जलम किंचित अस्ति। स्थूल, तो इसका आपने वाक्य प्रयोग देख लिया। गजः स्थूलः अस्ति। कृष्ण धर्म आधर्म, ये तो हिंदी के सम्यक।